हेलो बच्चों, आज के इस वीडियो में हम दो टॉपिक कवर करेंगे, एक MODULUS OF VECTOR और दूसरा UNIT VECTOR। दोनों ही टॉपिक सिंपल हैं और ईजिली आप इनको समझ भी जाओगे, लेकिन जब हम इस टॉपिक से रिलेटेड न्यूमेरिकल क्वेश्चंस करेंगे ना, देन आपको इस टॉपिक की इंपॉर्टेंस समझ में आएगी कि ये टॉपिक कितना इंपॉर्टेंट टॉपिक है। ओके, देखिए चलिए टॉपिक स्टार्ट करते हैं। देखिए MODULUS OF VECTOR क्या होता है। मॉडुलस का मतलब मैग्नीट्यूड होता है। कोई भी जो वेक्टर होता है उस वेक्टर के पास मैग्नीट्यूड भी होता है और डायरेक्शन भी होता है। तो जो वेक्टर का जो मैग्नीट्यूड होता है उसी को मॉडुलस बोला जाता है। देखिए डेफिनेशन में भी यही लिखा है, the magnitude of a vector is called modulus of a vector. ये जो मैग्नीट्यूड है ना, इसी को मॉडुलस बोला जाता है। अब देखो जो आपका वेक्टर है, वेक्टर आपका फोर्स वेक्टर भी हो सकता है, आपका वेलोसिटी वेक्टर हो सकता है, आपका एक्सेलरेशन वेक्टर हो सकता है, आपका डिस्प्लेसमेंट वेक्टर हो सकता है, लेकिन यहाँ पे मैंने फोर्स वेक्टर का एग्जाम्पल ले रखा है, ठीक है। अब देखो जैसे ये वाला जो टॉपिक है, ये टॉपिक ये वाला यहाँ पे जैसे मैंने ये 5 न्यूटन अलोंग एक्स एक्सिस लिखा है, इसे 5 आई कैप लिखा जाता है। ये मैं प्रीवियस वीडियो में आपको बता चुका हूँ, लेकिन यहाँ पे मैं जस्ट ये दोबारा रिवाइज करवा रहा हूँ आपको, ताकि ये आपके सबकॉन्शियस माइंड में बैठ जाए। ये चीज़ कोई, कोई भी चीज़ आप जितने बार पढ़ते रहते हो ना, वो आपके सबकॉन्शियस माइंड में बैठ जाती है, ठीक है। देन आप उसे भूलते नहीं हो कभी भी। अब देखो जैसे यहाँ पे ये फोर्स 5 आई कैप लिखा है, ये 3 जे कैप लिखा है, ये 2 के कैप लिखा है, इसका मतलब क्या होता है, इसे मैं थोड़ा सा यहाँ पे आपको बता देता हूँ। देखो मान लीजिए यहाँ पे ये आपकी एक्स एक्सिस है, ये आपकी वाई एक्सिस है और ये आपकी जेड एक्सिस है, और यहाँ पे कोई ब्लॉक रखा है, ठीक है, ब्लॉक या पार्टिकल कुछ भी समझ सकते हो आप। अगर आप किसी ब्लॉक पे 5 न्यूटन का फोर्स लगाते हो अलोंग एक्स एक्सिस, इस एक्स एक्सिस की डायरेक्शन में अगर आप 5 न्यूटन का फोर्स लगा रहे हो तो इस फोर्स को कैसे लिखा जाएगा, 5 आई कैप लिखा जाएगा। आई कैप क्या है, ये यूनिट वेक्टर होता है, ठीक है। अभी यूनिट वेक्टर का टॉपिक भी आएगा। मतलब ये जो 5 न्यूटन का फोर्स लगा रहे हो आप अलोंग एक्स एक्सिस लगा रहे हो, तो इसे लिखा कैसे जाता है, इसे 5 आई कैप लिखा जाता है। तो ये वाली जो डायरेक्शन होती है, इस वाली डायरेक्शन को आई कैप से डिनोट किया जाता है, इस वाली डायरेक्शन को जो है जे कैप से डिनोट किया जाता है, और इस वाली डायरेक्शन को जो है के कैप से डिनोट किया जाता है, समझ रहे हो। अब देखो जैसे यहाँ पे थ्री जे कैप लिखा है, इसका मतलब यह है कि ये जो फोर्स है ये 3 न्यूटन की फोर्स है, किसी पार्टिकल पे 3 न्यूटन की फोर्स लग रही है अलोंग वाई एक्सिस। अब जैसे ये पार्टिकल है, इस पार्टिकल पे इस डायरेक्शन में जो है 3 न्यूटन का फोर्स लग रहा है अलोंग वाई एक्सिस। अब देखो जैसे यहाँ पे टू के कैप लिखा है, इसका मतलब यह है कि इस पार्टिकल पे इस डायरेक्शन पे 2 न्यूटन का फोर्स लग रहा है अलोंग जेड एक्सिस, ठीक है। अब देखो जैसे यहाँ पे नेगेटिव थ्री आई कैप लिखा है, तो ये नेगेटिव आई कैप का मतलब क्या होता है कि आप जो है 3 न्यूटन का फोर्स लगा रहे हो अलोंग नेगेटिव एक्स एक्सिस। अब देखो ये तो पॉजिटिव एक्स एक्सिस है ना, तो नेगेटिव एक्स एक्सिस इसके अपोजिट डायरेक्शन में होगी, ये आपकी नेगेटिव एक्स एक्सिस है, तो इसे जो है इस वाली डायरेक्शन को जो है नेगेटिव आई कैप से डिनोट किया जाता है, ओके। अब वैसे ही देखो आपके इसके अपोजिट डायरेक्शन में जो है आपका नेगेटिव वाई एक्सिस होगा, तो इस नेगेटिव वाई एक्सिस को जो है नेगेटिव जे कैप से डिनोट किया जाता है, और इसका अपोजिट डायरेक्शन क्या हो जाएगा, ये आपका नेगेटिव जेड एक्सिस हो जाएगा। तो इस नेगेटिव जेड एक्सिस की डायरेक्शन को जो है नेगेटिव के कैप से डिनोट किया जाता है, ठीक है। अब देखो जैसे यहाँ पे फोर्स कितना लिखा है, नेगेटिव थ्री आई कैप लिखा है, इसका मतलब ये थ्री न्यूटन का फोर्स जो है नेगेटिव एक्स एक्सिस में लग रहा है। ये नेगेटिव टू जे कैप का मतलब यह है कि ये टू न्यूटन का फोर्स जो है नेगेटिव वाई एक्सिस में लग रहा है। ये नेगेटिव फाइव के कैप का मतलब यह कि फाइव न्यूटन का फोर्स जो है नेगेटिव जेड एक्सिस में लग रहा है। ओके, अब देखो यहाँ पे ये, ये जो मॉडुलस होता है ना, ये जो मॉडुलस होता है इसे लिखा कैसे जाता है। देखो सबसे पहले जैसे आपका ये फोर्स है, फोर्स हमने ये फाइव आई कैप लिख दिया, तो ये जो फोर्स है इसके पास फाइव, इस फाइव आई कैप का मतलब क्या है कि ये जो है फाइव न्यूटन का फोर्स है, फाइव न्यूटन का फोर्स है अलोंग एक्स एक्सिस है, ठीक है। तो यही क्या है आपका मॉडुलस है, जिसे हम मैग्नीट्यूड बोलते हैं। ये क्या है, मॉडुलस ऑफ वेक्टर है, मॉडुलस ऑफ वेक्टर, ये जो एफ वेक्टर है इस एफ वेक्टर का मॉडुलस है, ठीक है। अब देखो ये जो मॉडुलस ऑफ वेक्टर होता है इसे लिखा कैसे जाता है। मान लीजिए आपके सामने कोई क्वेश्चन आ जाता है, ऐसे कोई क्वेश्चन आ जाता है, if F vector is equal to five I cap लिखा है, अब find, find the modulus of F vector, आपको इस एफ वेक्टर का मॉडुलस फाइंड करना है। तो देखो इसे सॉल्व कैसे करेंगे। देखो मॉडुलस ऑफ एफ वेक्टर लिखा कैसे जाता है, आपको ऐसे एफ वेक्टर बनाना है और यहाँ पे ऐसे मॉडुलस का साइन बना देना है, ठीक है। इसी को मॉडुलस ऑफ एफ वेक्टर पढ़ा जाता है। और इसे सिंपल आप ऐसे भी लिख सकते हो, इसे लिखने का तरीका ये भी होता है, आप जस्ट एफ लिखना है आपको, ये फोर्स है, बस इसके ऊपर ऐसे एरो नहीं बनाना। अगर आप जैसे फोर्स लिखते हो उसके ऊपर अगर आप एरो नहीं बनाते हो ना, तो उसका मतलब भी इसे भी आप मॉडुलस ऑफ एफ वेक्टर ही पढ़ोगे। देखो जब आप किसी भी, जैसे आपका जैसे ये फोर्स लिखा है मैंने, इसके ऊपर अगर मैं वेक्टर का साइन बना देता हूं तो इसका मतलब यह है कि आपको यहाँ पे मैग्नीट्यूड भी लिखना है और डायरेक्शन भी लिखना है। देखो जैसे यहाँ पे इसके ऊपर वेक्टर का साइन है तो यहाँ पे ये मैग्नीट्यूड है, फाइव क्या है मैग्नीट्यूड है, और ये क्या है डायरेक्शन को रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है। तो जब भी फोर्स के ऊपर वेक्टर का साइन होगा तो आपको मैग्नीट्यूड भी लिखना पड़ेगा और डायरेक्शन भी लिखनी पड़ेगी। लेकिन अगर आप इस फोर्स के ऊपर वेक्टर का साइन नहीं लगाते हो, अगर वेक्टर का साइन नहीं लगाते हो तो इसका मतलब यह है कि आपको सिर्फ उसका मैग्नीट्यूड बताना है। तो देखो फोर्स वेक्टर तो क्या है आपका फाइव आई कैप है, तो इसका जो मैग्नीट्यूड है वो कितना है, फाइव है, फाइव न्यूटन। तो यही इसका आंसर है। बस लिखने का तरीका आना चाहिए। आप जो है इस मॉडुलस ऑफ एफ वेक्टर को जो है इस तरीके से भी लिख सकते हो और इस तरीके से भी लिख सकते हो, ठीक है। अगर एफ के ऊपर आप ऐसे वेक्टर का साइन बना देते हो देन आपको ये मॉडुलस का साइन भी बनाना पड़ेगा, और सिंपली आप इसे इस तरीके से भी लिख सकते हो, ठीक है। अब देखो एक और चीज बताता हूं, जैसे मान लीजिए अगर क्वेश्चन में ऐसे आ रखा है इफ एफ वेक्टर आपको ये नेगेटिव थ्री आई कैप दे रखा है, ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसे ध्यान से देखना। Find the, find the modulus of F vector, मुझे इसका मॉडुलस बताना है। देखो जो आपका मॉडुलस होता है ना वो आपका हमेशा पॉजिटिव होता है। अगर मुझे इसका मॉडुलस बताना पड़ेगा तो मॉडुलस कितना आएगा, देखो इसे हम ऐसे मॉडुलस ऑफ एफ वेक्टर लिखेंगे, इसे आप जस्ट एफ भी लिख सकते हो, तो इसका जो मॉडुलस होगा वो थ्री न्यूटन होगा, ठीक है। नेगेटिव थ्री नहीं आएगा। क्यों नहीं आएगा नेगेटिव, देखो बताता हूं अभी।
देखो जैसे यहाँ पे फोर्स के कितना है, ये नेगेटिव थ्री आई कैप लिखा है, ठीक है। तो देखो इसका मतलब क्या होता है कि फोर्स तो थ्री न्यूटन है, लेकिन वो अलोंग निगेटिव एक्स एक्सिस लग रहा है। निगेटिव आई कैप का मतलब क्या होता है, निगेटिव एक्स एक्सिस। जैसे देखो ये आपका नेगेटिव थ्री आई कैप है ना, तो इस नेगेटिव थ्री आई कैप का मतलब क्या होता है, ये जैसे नेगेटिव थ्री आई कैप है तो इसका मतलब ये है थ्री और ये नेगेटिव आई कैप है, यानी कि फोर्स थ्री न्यूटन का फोर्स लग रहा है और वो निगेटिव एक्स एक्सिस में लग रहा है, ठीक है। तो जो फोर्स का जो मैग्नीट्यूड होगा ना, मैग्नीट्यूड तो ये थ्री है, इस ये नेगेटिव साइन तो सिर्फ डायरेक्शन को रिप्रेजेंट करता है, ये नेगेटिव एक्स एक्सिस को डिनोट कर रहा है, ठीक है। तो हमेशा याद रखना कि जो मॉडुलस होता है आपका वो हमेशा आपका पॉजिटिव आता है, उसे आपको नेगेटिव नहीं लिखना है, ठीक है। अब देखो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्या है यहाँ पे, देखिए ये वाला क्वेश्चन देखिए इंपॉर्टेंट है। देखिए यहाँ पे फोर्स वेक्टर आपका इस तरीके से दे रखा है, three I cap plus four J cap दे रखा है आपका। Find the modulus of F vector, मुझे इसका मॉडुलस फाइंड करना है, ठीक है। वैसे ये जो क्वेश्चन है ना आपका, ये आपका वेक्टर एडिशन के टॉपिक्स है। अभी हमने वेक्टर एडिशन का टॉपिक तो नहीं पढ़ा है, लेकिन अभी वो नेक्स्ट वीडियो में आएगा आपका वेक्टर एडिशन का टॉपिक। लेकिन यहाँ पे ये क्वेश्चन मुझे लेना था, इसलिए मुझे ये क्वेश्चन कराना पड़ रहा है, क्योंकि ये आपका मॉडुलस से रिलेटेड क्वेश्चन है। ओके, अब देखो इसके मीनिंग समझाता हूँ, ये क्या है इसका मतलब। देखो ये क्या है, ये थ्री आई कैप ये कोई फोर्स है, इसे हम एफ वन नाम दे देते हैं, और ये फोर जे कैप क्या है, ये भी आपकी एक फोर्स है, इसे मैंने एफ टू नाम दे दिया। ओके, ये आपका कोई फोर्स वेक्टर है, ये दोनों के दोनों, और इन दोनों का क्या हो रहा है, एडिशन हो रहा है, और मुझे यहाँ पे इन दोनों का एडिशन के बाद जो है मुझे एक नया फोर्स मिल रहा है, जिसे हम एफ फोर्स बोल रहे हैं, जिसे हम रिजल्टेंट फोर्स भी बोल सकते हैं। तो सबसे पहले इसका मतलब क्या है इसे समझ लेते हैं। देखिए जैसे मैंने यहाँ पे ये एक्स एक्सिस बनाई, और ये एक्स एक्सिस है, ये आपकी वाई एक्सिस है, और ये आपकी जेड एक्सिस है। ओके, अब देखो जैसे मान लीजिए यहाँ पे कोई पार्टिकल है। अब देखो ये थ्री आई कैप का मतलब क्या होता है, थ्री आई कैप का मतलब ये फोर्स जो है एक्स एक्सिस में लग रही है, इसे हम क्या बोलेंगे, थ्री आई कैप बोलेंगे। इतना समझ में आ रहा है। अब देखो ये फोर जे कैप है, फोर जे कैप का मतलब ये है कि फोर न्यूटन का फोर्स जो है वाई एक्सिस में लग रहा है, ठीक है, इस डायरेक्शन में लग रहा है। तो इस वेक्टर को थोड़ा बड़ा बना दीजिए, क्योंकि ये थ्री आई कैप है और इसका ये फोर जे कैप है, इसका मैग्नीट्यूड थ्री है, इसका मैग्नीट्यूड फोर है, इसीलिए मैंने इस वेक्टर को थोड़ा बड़ा बना रखा है। ओके, अब देखो अगर इस पार्टिकल पे देखो यहाँ पे प्लस लिखा है ना, इस प्लस का मतलब ये होता है कि ये दोनों फोर्सेस जो हैं किसी सेम ऑब्जेक्ट पे ही लग रही हैं, ये दोनों फोर्सेस जो हैं किसी सेम ऑब्जेक्ट पे ही लग रही हैं, ठीक है, इसीलिए यहाँ पे ये प्लस आ रखा है। अब देखो अगर इस ऑब्जेक्ट पे ये दोनों सेम, ये, ये दो, ये दोनों फोर्स अगर इस सेम ऑब्जेक्ट पे लगेंगी, लगेगी तो ये ऑब्जेक्ट जो है किसी पर्टिकुलर एक डायरेक्शन में मूव करेगा। अब वो डायरेक्शन में अगर, अगर वो किसी पर्टिकुलर डायरेक्शन में मूव कर रहा है तो उस डायरेक्शन में भी ये ब्लॉक क्या कर रहा होगा, ये ऑब्जेक्ट क्या कर रहा होगा, फोर्स को फील कर रहा होगा। देखो अगर इस ऑब्जेक्ट में इस डायरेक्शन में भी फोर्स लग रही है, इस डायरेक्शन में भी फोर्स लग रही है, तो ये ऑब्जेक्ट किधर मूव करेगा, ये ऑब्जेक्ट ना तो इस डायरेक्शन में मूव करेगा ना तो इस डायरेक्शन में मूव करेगा, वो किसी डिफरेंट डायरेक्शन में मूव करने वाला है। अब उस डायरेक्शन का हम कैसे पता करें, तो देखो बहुत ईजिली हम उस डायरेक्शन का पता कर सकते हैं।
देखो मैंने आपको एक इक्वल वेक्टर के बारे में बताया था, जब मैंने प्रीवियस वीडियो में मैंने आपको इक्वल वेक्टर के बारे में क्या समझाया था। देखो जैसे मान लीजिए कोई ये वेक्टर है, ये ए वेक्टर है, ठीक है। अगर मैं इसी डायरेक्शन में कोई बी वेक्टर ड्रॉ कर देता हूं, इसी डायरेक्शन में एक बी वेक्टर, एक वेक्टर ड्रॉ कर देता हूं, और इस वेक्टर का लेंथ भी जितना इसका लेंथ है उतना ही इस वेक्टर का भी लेंथ है, और सेम इसी डायरेक्शन में, तो इन दोनों वेक्टर को जो है इक्वल वेक्टर बोला जाएगा। इन दोनों वेक्टर को इक्वल वेक्टर बोला जाता है। कोई भी दो वेक्टर अगर सेम डायरेक्शन में है और उनकी लेंथ भी क्या है, उनकी लेंथ भी क्या है, इक्वल है, तो उन्हें इक्वल वेक्टर बोला जाता है। जैसे इक्वल वेक्टर ये ए वेक्टर है और ये दूसरा सेम लेंथ का एक दूसरा वेक्टर अगर ड्रॉ कर दूंगा मैं, तो ये भी सेम डायरेक्शन में माने जाते हैं, क्योंकि ये दोनों के दोनों क्या है, पैरेलल हैं। तो जो वेक्टर पैरेलल होते हैं उन्हें भी सेम डायरेक्शन में माना जाता है, तो ये दोनों भी इक्वल वेक्टर है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे इक्वल वेक्टर की हेल्प से हम इसे आगे करेंगे। देखो देखो क्या है, मुझे यहाँ पे ये जो ऑब्जेक्ट है इसका डायरेक्शन पता करना है कि किस डायरेक्शन में ये ऑब्जेक्ट मूव करने वाला है। अब देखो मुझे क्या करना है, जैसे ये वेक्टर है ना, एक इक्वल वेक्टर यहाँ पे ड्रॉ करना है, ये वेक्टर मैंने इक्वल वेक्टर ड्रॉ कर दिया, ठीक है। अब देखो इस वेक्टर, इस वेक्टर को देखिए, इसका लेंथ, इसका लेंथ सेम है, इसकी डायरेक्शन, इसकी डायरेक्शन दोनों की क्या है, सेम है, क्योंकि दोनों के दोनों पैरेलल हैं, तो ये इक्वल वेक्टर माने जाएंगे। तो ये भी क्या होगा, ये वेक्टर भी क्या होगा, फोर जे कैप होगा। अब देखो एक वेक्टर इधर ड्रॉ कर दीजिए, जितनी लेंथ का ये वेक्टर है उतनी लेंथ का इस इधर एक वेक्टर ड्रॉ कर दीजिए, तो ये वेक्टर भी क्या होगा, थ्री आई कैप होगा, ओके। अब देखो मुझे इसका डायरेक्शन पता करना है कि किस डायरेक्शन में ये मूव करेगा ना, तो देखो जैसे ये वेक्टर है, ये वेक्टर का हेड है, ये वेक्टर का टेल है, ये वाला जो वेक्टर है इस वेक्टर का हेड ये है, इस वेक्टर का टेल ये है। तो यहां से मुझे एक डायगोनल प्रोड्यूस करना है, मतलब एक नया वेक्टर प्रोड्यूस करना है, इस डायरेक्शन में एक नया वेक्टर बनाना है। तो यही जो नया वेक्टर है ये एफ वेक्टर है, ये क्या है, एफ वेक्टर है, ये वाला एफ वेक्टर है। यानी कि ये जो पार्टिकल है ना इस डायरेक्शन में मूव करेगा। अगर कोई दो फोर्सेस, एक फोर्स इस डायरेक्शन में, एक फोर्स इस डायरेक्शन में लग रही है, तो ये पार्टिकल जो है इस डायरेक्शन में मूव करेगा। अब अगर ये पार्टिकल इस डायरेक्शन में मूव कर रहा है तो इसका मतलब ये पार्टिकल इस डायरेक्शन में कोई फोर्स भी फील कर रहा होगा, तो उस फोर्स का हमें मैग्नीट्यूड फाइंड करना है। इस एफ फोर्स का हमें मैग्नीट्यूड फाइंड करना है, मतलब मॉडुलस फाइंड करना है। हमें इस एफ का क्या फाइंड करना है, ये मॉडुलस फाइंड करना है, मतलब मैग्नीट्यूड फाइंड करना है। अब देखो मैग्नीट्यूड कैसे फाइंड करेंगे हम। देखो यहाँ पे मुझे ये राइट एंगल ट्रायंगल मिल गया, चलो इसकी नेमिंग कर देते हैं, ये ए हो गया, ये बी हो गया और ये सी हो गया। तो ये हमें राइट एंगल ट्रायंगल मिल गया। तो अब मैं यहाँ पे एक पाइथागोरस थ्योरम लगा सकता हूँ। देखो ये ए सी है ना, तो ए सी का whole square is equal to क्या हो जाएगा आपका, ए बी का whole square plus B C का होल स्क्वायर। तो A C is equal to क्या हो जाएगा फाइनली, ये अंडर रूट ए बी का whole square plus B C का होल स्क्वायर। तो ये ए सी, ये जो ए सी है जिसे हम ए सी वेक्टर बोल रहे हैं, ये क्या है, एफ वेक्टर। मुझे इस एफ वेक्टर का क्या निकालना है, मैग्नीट्यूड निकालना है, मैग्नीट्यूड, ठीक है, ये निकालना है, ठीक है, मॉडुलस निकालना है। तो हम इसे एफ वेक्टर के सामने मैंने ये मॉडुलस बना दिया, ऐसे अंडर रूट करना है। और ये जो ए बी है, इस ए बी वेक्टर का मैग्नीट्यूड कितना है, थ्री है, तो यहाँ पे थ्री का होल स्क्वायर आ जाएगा। और यहाँ पे ये जो बी सी वेक्टर है, इस बी सी वेक्टर का मैग्नीट्यूड कितना है, फोर है, तो ये फोर का होल स्क्वायर आ जाएगा। तो इस तरीके से हम मॉडुलस को कैलकुलेट करेंगे, ठीक है। तो मैं यहाँ पे देखो मुझे इसका क्या करना था, मॉडुलस कैलकुलेट करना था इस एफ वेक्टर का। तो एफ वेक्टर का जो मॉडुलस होगा, जिसे हम जस्ट एफ भी लिख सकते हैं, वो क्या करना है, ऐसे अंडर रूट बनाना है, ये थ्री का होल स्क्वायर प्लस फोर का होल स्क्वायर। तो ये जो थ्री लिखा है ना, इस थ्री का होल स्क्वायर कीजिए और ये जो फोर लिखा है इस फोर का होल स्क्वायर कीजिए। ऐसा आपको डायग्राम बनाने की जरूरत नहीं है। एक्चुअल में ये टॉपिक जब वेक्टर एडिशन आएगा ना, वहां पे इस टॉपिक को दोबारा हम, अ, मतलब ब्रीफली समझेंगे, उसे एक्सप्लेन करेंगे वहां पे भी इस टॉपिक को। लेकिन हमेशा याद रखना, कोई भी वेक्टर इस तरीके से लिखा है, उसका अगर आपको मॉडुलस कैलकुलेट करना है तो आपको ऐसे अंडर रूट बनाना है और ये जो थ्री लिखा है ना, इसका होल स्क्वायर कर दीजिए, फिर प्लस बनाइए, इस फोर का होल स्क्वायर कर दीजिए, तो आपको इस एफ वेक्टर का मॉडुलस मिल जाएगा। ये थ्री थ्री जा नाइन हो गया, ये फोर फोर जा सिक्सटीन हो गया, और ये सिक्सटीन प्लस नाइन कितना हो जाएगा, रूट ट्वेंटी फाइव। ये फाइनली कितना हो जाएगा, फाइव हो जाएगा। मतलब ये जो पार्टिकल है, इस पार्टिकल पे इस डायरेक्शन पे जो है फाइव न्यूटन की फोर्स ये पार्टिकल फील कर रहा होगा, ये है कहने का मतलब, ठीक है। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, जैसे ये वाला क्वेश्चन है, इसे कैसे करेंगे। देखो यहाँ पे जो है कोई फोर्स वेक्टर गिवन है हमें ये, और ये find the modulus of F लिखा है। तो जैसे हमने इस क्वेश्चन को किया ना, सेम तरीके से इसे भी किया जाएगा। तो यहाँ पे ऐसे मॉडुलस बनाया, मॉडुलस ऑफ एफ वेक्टर, ऐसे अंडर रूट बनाना है, और यहाँ पे ये थ्री का होल स्क्वायर करना है, फिर ये प्लस करना है, और ये फोर का होल स्क्वायर करना है। आप सोच रहे होंगे यहाँ पे निगेटिव क्यों नहीं लिखा। देखो ये निगेटिव फोर है ना, ये निगेटिव फोर है, लेकिन ये जो वेक्टर है, ये वाला जो वेक्टर है, इसका जो मैग्नीट्यूड है वो पॉजिटिव फोर है। मैग्नीट्यूड हमें हमेशा पॉजिटिव लेना होता है। यहाँ पे भी तो ये मैग्नीट्यूड लिखा था, ये मैग्नीट्यूड लिखा था, तो मैग्नीट्यूड मैंने आपको क्या बताया था, जो मॉडुलस होता है वो हमेशा आपका पॉजिटिव होता है, उसे नेगेटिव नहीं लिखा जाता। और मान लीजिए अगर मैं इसे नेगेटिव लिख भी लेता, लो नेगेटिव लिख दिया, फिर भी आंसर सेम आएगा, क्योंकि, क्योंकि नेगेटिव का होल स्क्वायर क्या होगा, पॉजिटिव हो जाएगा। ओके, अब देखो ये क्या है आपका, ये थ्री का होल स्क्वायर नाइन हो जाएगा, ये फोर फोर जा सिक्सटीन हो जाएगा, तो ये क्या आ गया आपका, ये sixteen plus nine twenty five, और ये फाइनली क्या आ गया, फाइव आ गया, फाइव न्यूटन। तो ये जो <clears throat> फोर्स वेक्टर है, इसका जो मॉडुलस है वो कितना है, फाइव न्यूटन है, ठीक है। अब देखो एक और क्वेश्चन कर लेते हैं, जैसे ये क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन अगर आता है तो ये इसे कैसे करेंगे। देखो आपको ऐसे मॉडुलस बनाना है, ये एफ वेक्टर लिखा। देखो ये जो टॉपिक है ना, अभी ये डिस्कस होंगे, आगे चल करके डिस्कस होंगे, और लेकिन यहाँ पे हमें मॉडुलस फाइंड करना था, तो इसलिए ऐसे क्वेश्चंस आ जाते हैं, इसलिए मुझे इस टाइप के क्वेश्चन लेने पड़ रहे हैं। तो देखो इसे कैसे करेंगे, आपको थ्री लिखना है, इसका होल स्क्वायर करना है, फोर का होल स्क्वायर करना है, और ये टेन का होल स्क्वायर करना है, ठीक है। इसे आगे सॉल्व कीजिए, ये आपका थ्री थ्री जा नाइन हो जाएगा, फोर फोर जा सिक्सटीन हो जाएगा, ये टेन टेन जा हंड्रेड हो गया, तो ये कितना हो गया आपका रूट वन ट्वेंटी फाइव हो गया आपका। हम इसे फाइनली क्या लिख सकते हैं, ये कितना हो जाएगा, देखो रूट ट्वेंटी फाइव, आप आंसर रूट ट्वेंटी फाइव भी लिख सकते हो, ठीक है। देखो जैसे आपका कोई आंसर मान लीजिए फाइव आ रहा है, तो उसे आप रूट ट्वेंटी फाइव भी तो लिख सकते हो। अगर आपको इसका स्क्वायर रूट निकालना है तो वो भी निकाल लीजिएगा, नहीं तो आप आंसर एज इट इज ऐसे भी छोड़ सकते हो, ठीक है। ये आपका आंसर है रूट वन ट्वेंटी फाइव। ओके, अब देखो नेक्स्ट टॉपिक है आपका यूनिट वेक्टर।
यूनिट वेक्टर क्या होता है देखिए, देखो यूनिट वेक्टर के लिए सबसे पहले देखो मैं कोई फोर्स वेक्टर ले लेता हूँ। जैसे ये आपका force vector three i cap है, कोई दूसरा फोर्स वेक्टर जो है मान लीजिए ये टू जे कैप लिखा है, और कोई फोर्स वेक्टर जो है आपका ये फाइव के कैप लिखा है। तो ये जो आई कैप है, ये जो जे कैप है, ये जो के कैप है ना, इन्हीं को यूनिट वेक्टर बोला जाता है। ये क्या है आपके यूनिट वेक्टर हैं। अब इन्हें समझते हैं कि ये यूनिट वेक्टर होता क्या है। देखो ये यूनिट वेक्टर है आपके, और ये भी क्या है आपका यूनिट वेक्टर है, ठीक है। देखो ये यूनिट वेक्टर का काम क्या होता है, देखो जैसे यहाँ पे हमने फोर्स क्या लिखा है, देखो फोर्स है ये थ्री आई कैप है, ये थ्री तो क्या है मैग्नीट्यूड है, इस फोर्स का मैग्नीट्यूड है, और ये क्या है यूनिट वेक्टर है। ये यूनिट वेक्टर क्या करता है, इस ये जो मैग्नीट्यूड है ना थ्री, इसे डायरेक्शन प्रोवाइड कराता है। फोर्स के पास क्या होता है, मैग्नीट्यूड भी होता है और डायरेक्शन भी होता है, लेकिन उस मैग्नीट्यूड को जो डायरेक्शन प्रोवाइड कराता है वो कौन होता है, यूनिट वेक्टर होता है। यूनिट वेक्टर का काम होता है मैग्नीट्यूड को डायरेक्शन प्रोवाइड कर, कराना। देन तब जाकर के ये फोर्स वेक्टर माना जाता है, देन तब जाकर के ये क्या माना जाता है, फोर्स वेक्टर माना जाता है। देखो इसे समझते हैं सबसे पहले। देखो जैसे मान लीजिए ये फोर्स वेक्टर कितना दे रखा है आपका, ये थ्री आई कैप दे रखा है, ठीक है। अब देखो जैसे मैंने यहाँ पे ये फोर्स वेक्टर यहाँ पे ये बना दिया, ठीक है। मान लीजिए ये जो फोर्स वेक्टर है, ये वाला फोर्स, ये जो वेक्टर बना रखा है मैंने, ये फोर्स वेक्टर है जिसे हम थ्री आई कैप बोल रहे हैं। अब देखो यहाँ पे ये थ्री आई कैप का मतलब क्या होता है, इस थ्री आई कैप का मतलब होता है i cap plus i cap plus i cap, समझ रहे हो इसे। अब देखो अगर मैं इस वेक्टर के थ्री इक्वल पीसेस कर दूं, इसके तीन तीन छोटे छोटे टुकड़े कर दूं, अगर मैं इक्वल टुकड़े, तो एक टुकड़ा ये हो जाएगा एक पीस, एक पीस ये हो जाएगा, एक पीस ये हो जाएगा। तो ये जो छोटा सा टुकड़ा है ना, इसी को आई कैप बोला जाता है। ये जो छोटा टुकड़ा है इसे आई कैप बोला जाता है और इसे भी आई कैप बोला जाता है, समझ रहे हो इस चीज को। तो ये क्या है आपका यूनिट वेक्टर है। यूनिट वेक्टर का मतलब होता है एक छोटा सा वेक्टर, यूनिट का मतलब छोटा, छोटा वेक्टर। देखो ये तो बड़ा वेक्टर था, तो इसके हमने छोटे छोटे तीन टुकड़े कर दिए, तो ये जो छोटा वाला टुकड़ा है इसी को यूनिट वेक्टर बोला जाता है, समझ रहे हो। अब देखो यहाँ पे क्या होता है, जैसे ये जो यूनिट वेक्टर होता है ना, ये जो यूनिट वेक्टर है, अगर मैं इसका मॉडुलस कैलकुलेट करूं तो इसका जो मॉडुलस आता है, मतलब जो मैग्नीट्यूड आता है वो वन के बराबर होता है, समझ रहे हो। अब देखो जैसे मैंने यहाँ पे ये मॉडुलस का साइन बना दिया, यहाँ पे भी मॉडुलस का साइन बना दिया, यहाँ पे भी मॉडुलस का साइन बना दिया, तो ये फाइनली क्या हो जाएगा, one plus one plus one कितना हो जाएगा, थ्री हो जाएगा, समझ रहे हो। अब देखो ये जो फोर्स वेक्टर था थ्री आई कैप, इसका जो मॉडुलस है वो कितना है, थ्री है। अब देखो यहाँ पे ये वन प्लस वन करके कितना आ गया, थ्री आ गया। अब देखो यहाँ पे क्या होता है, जैसे मान लीजिए ये फोर्स वेक्टर जैसे आपका ये थ्री आई कैप लिखा है। अब देखो जैसे ये जो ये आई कैप ये क्या है, ये तो आपका यूनिट वेक्टर है। अब किसी यूनिट वेक्टर मतलब वेक्टर, एक छोटा वेक्टर है ये, किसी भी वेक्टर को अगर आप किसी रियल नंबर के साथ मल्टीप्लाई करते हो ना तो क्या होता है, देखो उसे समझते हैं। जैसे मान लीजिए ये एक आपका छोटा सा यूनिट वेक्टर है जिसे हम आई कैप बोल रहे हैं। देखो जैसे जैसे वेक्टर आपका ये होता है वेक्टर, तो वेक्टर के पास क्या होती है, ये एरो होती है, ये एरो जो होती है डायरेक्शन को रिप्रेजेंट करती है। तो देखो इसके ऊपर हमने ये एरो बना रखा है, तो ये एरो क्या है, ये डायरेक्शन को रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है। अब देखो जैसे ये आई, ये आई कैप एक वेक्टर है जिसे हम यूनिट वेक्टर बोल रहे हैं। अगर मैं इस आई कैप को थ्री के साथ मल्टीप्लाई कर देता हूं तो ये जो वेक्टर है ये थ्री टाइम्स बड़ा हो जाता है।
किसी भी वेक्टर को अगर आप किसी रियल नंबर से मल्टीप्लाई करते हो तो आपको वो जो वेक्टर होता है वो वेक्टर थ्री टाइम्स बड़ा हो जाता है, लेकिन उसकी डायरेक्शन चेंज नहीं होती है। देखो अभी भी दोनों की डायरेक्शन क्या है, सेम है, दोनों के दोनों क्या है, पैरेलल है, उनकी डायरेक्शन कभी भी चेंज नहीं होगी। किसी भी वेक्टर को अगर आप किसी रियल नंबर से मल्टीप्लाई करोगे तो हमें सेम उसी डायरेक्शन में एक नया वेक्टर मिलता है, बस उस वेक्टर की जो लेंथ होती है वो थ्री टाइम्स हो जाती है। तो ये आपका क्या है, थ्री आई कैप वेक्टर है। समझ में आया? अब देखो इसका अगर मैं डेफिनेशन आपको, देखो इसका डेफिनेशन पढ़ते हैं हम। डेफिनेशन, डेफिनेशन में क्या लिखा है, it is a vector of unit magnitude. Unit magnitude का मतलब क्या होता है, वन होता है। जैसे कोई वेक्टर है उसका जो मॉडुलस है वो क्या होता है, वन होता है। तो इसी को क्या बोला जाता है, यूनिट मैग्नीट्यूड। यूनिट मैग्नीट्यूड का मतलब उसका जो मैग्नीट्यूड है वो कितना है, वन है, ठीक है। तो इट इज अ वेक्टर, ये जो यूनिट वेक्टर है जिन्हें हम आई कैप, जे कैप और के कैप बोल रहे हैं, ये एक यूनिट वेक्टर होते हैं और उनका मैग्नीट्यूड कितना होता है, वन होता है। It is a unit less vector. देखो इसे ये यूनिट लेस वेक्टर होता है, मतलब ये डायमेंशन लेस होता है। जैसे आपका फोर्स क्या है, फोर्स का यूनिट क्या होता है, न्यूटन होता है। वेलोसिटी का यूनिट क्या होता है, मीटर पर सेकंड होता है। वैसे ये जो यूनिट वेक्टर होता है इनका कोई यूनिट नहीं होता, इसीलिए इसे यूनिट लेस वेक्टर यहाँ पे लिखा है। एंड रिप्रेजेंट डायरेक्शन ओनली, ये सिर्फ डायरेक्शन को रिप्रेजेंट करते हैं। ये जो थ्री न्यूटन है, इस थ्री न्यूटन को डायरेक्शन कौन प्रोवाइड कर रहा है, ये यूनिट वेक्टर इसे डायरेक्शन प्रोवाइड कर रहा है। ये जो टू न्यूटन है इसे डायरेक्शन कौन, कौन प्रोवाइड कर रहा है, ये जे, जे कैप जो यूनिट वेक्टर है यही इस टू न्यूटन को जो है डायरेक्शन प्रोवाइड कर रहा है, इसीलिए ये एफ वेक्टर बन पाया, इसीलिए ये फोर्स वेक्टर बन पाया। ओके, समझ रहे हो इस चीज को। अब देखो जैसे इसके कुछ क्वेश्चंस कर लेते हैं, इसके क्वेश्चंस बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, जो कि आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। देखो सबसे पहले कोई भी, देखो यूनिट वेक्टर का फॉर्मूला क्या बनेगा, पहले इसका फॉर्मूला बनाते हैं कि यूनिट वेक्टर का फॉर्मूला क्या होगा। तो देखो जैसे मान लीजिए मैंने ये फोर्स वेक्टर यहाँ पे ये थ्री आई कैप यहाँ पे लिख दिया मैंने फोर्स वेक्टर। अब देखो इसे तो क्या बोला जाता है, इसे मॉडुलस बोला जाता है। ये क्या है आपका मॉडुलस है, इस वेक्टर का मॉडुलस है, और ये क्या है आपका यूनिट वेक्टर है, ये आपका यूनिट वेक्टर है, ठीक है, ये आपका मॉडुलस है और ये आपका यूनिट वेक्टर है। अब देखो ये जो एफ वेक्टर है, ये जो एफ वेक्टर है और ये थ्री क्या है मॉडुलस है, तो इसे मैं ऐसे लिख सकता हूँ, मॉडुलस ऐसे लिख सकता हूँ, और ये आई कैप क्या है, ये यूनिट वेक्टर है, तो इसे मैं यूनिट वेक्टर ऐसे लिख सकता हूँ, ठीक है, यूनिट वेक्टर। तो यूनिट वेक्टर का फॉर्मूला क्या हो जाएगा, यूनिट वेक्टर का जो फॉर्मूला होगा आपका वो हो जाएगा F vector divided by modulus of F vector. यही आपका यूनिट वेक्टर का क्या है, फॉर्मूला है। अब देखो क्वेश्चंस करते हैं, इससे रिलेटेड क्वेश्चंस करते हैं कि क्वेश्चन किस टाइप के आ सकते हैं। मान लीजिए आपको यहाँ पे कोई क्वेश्चन है, find the unit vector of five I cap. कोई वेक्टर दे रखा है फाइव आई कैप और इसका आपको यूनिट वेक्टर फाइंड करना है, ठीक है। तो इसका देखो कैसे करेंगे इसे, तो चलो मैंने इस यूनिट वेक्टर को ए वेक्टर नाम दे दिया, ठीक है। Let A vector is equal to कितना है, फाइव आई कैप है। अब इसका यूनिट वेक्टर निकालना है, तो यूनिट वेक्टर का फॉर्मूला मैंने आपको ये बता रखा है। यूनिट वेक्टर क्या हो जाएगा आपका, यूनिट वेक्टर हो जाएगा आपका, ये हो जाएगा आपका ए वेक्टर और मॉडुलस ऑफ ए वेक्टर। तो ये फाइनली ए वेक्टर कितना दे रखा है आपको, फाइव आई कैप दे रखा है, और मॉडुलस ऑफ ए वेक्टर क्या हो जाएगा, मॉडुलस तो ये फाइव है, तो यहाँ पे ये फाइव आ जाएगा, तो फाइव से फाइव कट गया, तो ये जो यूनिट वेक्टर है, यूनिट वेक्टर क्या आ गया आपका, ये आई कैप आ गया। तो ये आई कैप ही तो यूनिट वेक्टर होता है, ठीक है, समझ में आया। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। ये क्वेश्चन देखिए, ये क्वेश्चन कितना इंपॉर्टेंट है। देखो यहाँ पे मुझे यूनिट वेक्टर फाइंड करना है, ठीक है। तो देखो पहले मैंने इस वेक्टर को ए वेक्टर नाम दे दिया, ये वेक्टर आपको गिवन है, ठीक है, इसका मुझे यूनिट वेक्टर फाइंड करना है। लेट ए वेक्टर जो कि हमें गिवन है four I cap minus three J cap, इसका यूनिट वेक्टर हमें फाइंड करना है। तो उसे कैसे करेंगे, देखो इसका फॉर्मूला क्या हो जाएगा, A vector divided by modulus of A vector, ठीक है। तो ये फाइनली क्या हो जाएगा, यूनिट वेक्टर जो होगा आपका ए वेक्टर यहाँ पे हमें गिवन है, इसे यहाँ पे लिख दीजिए four I cap minus three J cap, और इस ए वेक्टर का मॉडुलस फाइंड कीजिए। मॉडुलस कैसे फाइंड करते हैं, पीछे बताया था मैंने आपको, ऐसे अंडर रूट बनाना है, इस फोर का होल स्क्वायर करना है और ये प्लस लिखना है यहाँ पे, और ये नेगेटिव थ्री का होल स्क्वायर कर दी, कर दीजिए, ठीक है। वैसे पॉजिटिव थ्री भी लिखा जा सकता है इसे, क्योंकि जो मैग्नीट्यूड होता है वो हमेशा आपका पॉजिटिव होता है, नेगेटिव भी लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है इसमें। अब देखो ये four I cap minus three J cap divided by ये कितना हो जाएगा, फोर फोर जा सिक्सटीन, और ये आपका नाइन हो जाएगा। तो ये फाइनली क्या हो गया आपका answer, four I cap minus three J cap, ये हो गया आपका रूट ट्वेंटी फाइव। तो इसे आप फाइनली लिख, लिख सकते हो four I cap minus three J cap divided by five. यही आपका क्या है, यूनिट वेक्टर है, यही आपका ये जो गिवन वेक्टर था इस गिवन वेक्टर का यूनिट वेक्टर है। ओके, अब देखो जैसे ये क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए यहाँ पे आपका if A vector, A vector ये दे रखा है, बी वेक्टर आपको ये गिवन है, हमें फाइंड ए वेक्टर, एक नया वेक्टर फाइंड करना है। सपोज वो जो नया वेक्टर मुझे फाइंड करना है, मैंने उस नए वेक्टर को सी वेक्टर नाम दे दिया। अब देखो इस वेक्टर को बनाने के लिए मेरे पास क्या होना चाहिए, एक तो इसका मॉडुलस होना चाहिए और एक इसका यूनिट वेक्टर भी होना चाहिए, तभी मैं क्या कर पाऊंगा, इस वेक्टर को बना पाऊंगा। एक तो मुझे इसका मॉडुलस चाहिए और एक यूनिट वेक्टर चाहिए, ठीक है। तो find a vector having the same magnitude as A vector. वो ये कह रहा है कि ये जो नया वेक्टर हमें फाइंड करना है, इस नए वेक्टर का जो मैग्नीट्यूड है वो किसके इक्वल है, इस ए वेक्टर के मैग्नीट्यूड के इक्वल है, सॉरी इस ए वेक्टर के मैग्नीट्यूड के इक्वल है, ये हमें गिवन है। तो सबसे पहले देखो, अगर ये जो ए वेक्टर का जो मैग्नीट्यूड है, वो ये क्वेश्चन में ये कह रहा है कि जो इस ए वेक्टर का मैग्नीट्यूड है वही इस ये जिस वेक्टर को हमें फाइंड करना है, जिसे हम सी वेक्टर कह रहे हैं, उस सी वेक्टर का मैग्नीट्यूड भी वही है। तो सबसे पहले हम इस ए वेक्टर का मैग्नीट्यूड फाइंड कर लेते हैं, ठीक है। तो उसे यहाँ पुट कर देंगे, ओके। तो जो ए वेक्टर का मैग्नीट्यूड होगा उसे कैसे फाइंड करते हैं, ऐसे मॉडुलस ऑफ ए वेक्टर लिखते हैं, ऐसे अंडर रूट बनाते हैं। अब देखो ए वेक्टर हमें ये गिवन है, तो ये थ्री का होल स्क्वायर हो जाएगा प्लस फोर का होल स्क्वायर हो जाएगा। तो ये फाइनली क्या आ जाएगा, थ्री थ्री जा नाइन, फोर फोर जा सिक्सटीन, ये आपका रूट ट्वेंटी फाइव हो गया, ये क्या हो गया आपका फाइव हो गया। तो मॉडुलस ऑफ ए वेक्टर कितना आ गया, फाइव आ गया। तो इस ए वेक्टर का मैग्नीट्यूड किसके इक्वल है, इसके इक्वल है, ये हमें क्वेश्चन में गिवन है। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, ये, ये फाइव आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पे अभी यूनिट वेक्टर लिख देते हैं, ठीक है।
अब देखो यूनिट वेक्टर भी हमें फाइंड करना है। अब देखो आगे क्या लिखा है, एंड पैरेलल टू बी, ये जो वेक्टर हमें फाइंड करना है जो कि सी वेक्टर है, ये किसके पैरेलल है, इस बी वेक्टर के पैरेलल है। मतलब ये जो सी वेक्टर है, मान लीजिए ये सी वेक्टर है, ये सी वेक्टर है, और ये किसके पैरेलल है, बी वेक्टर के पैरेलल है, और ये, ये बी वेक्टर है। तो दोनों के दोनों अगर पैरेलल होंगे तो दोनों की डायरेक्शन क्या होगी, सेम होगी। मतलब जो इस वेक्टर का यूनिट वेक्टर होगा वही इस वेक्टर का भी यूनिट वेक्टर होगा। समझ रहे हो ना? देखो इसे समझाता हूँ। जैसे मान लीजिए कोई फोर्स वेक्टर है, ये थ्री आई कैप है, और कोई ये फोर्स वेक्टर है, ये जो है आपका ये फोर आई कैप है। तो देखो ये फोर, इसका मैग्नीट्यूड फोर है, इसका मैग्नीट्यूड थ्री है, लेकिन इसका लेंथ क्या है थोड़ा ज़्यादा है, लेकिन दोनों की डायरेक्शन क्या है सेम है, क्योंकि ये दोनों के दोनों पैरेलल हैं। तो जो वेक्टर पैरेलल होते हैं उनकी डायरेक्शन सेम होती है और उनका यूनिट वेक्टर भी क्या होता है सेम होता है उनका यूनिट वेक्टर। इसका मतलब यह है कि दोनों के दोनों की जो डायरेक्शन है वो एक्स एक्सिस के अलोंग है। समझ में आ रहा है? अब देखो यहाँ पे हमें गिवन ये है कि जो ये सी वेक्टर है, सी वेक्टर बी वेक्टर के पैरेलल है, तो जो इस बी वेक्टर का यूनिट वेक्टर होगा वही इस सी वेक्टर का भी यूनिट वेक्टर होगा। तो हम क्या करते हैं, इस बी वेक्टर का यूनिट वेक्टर कैलकुलेट कर देते हैं और उसी को हम यहाँ पे पुट कर देंगे। ओके, तो बी वेक्टर का यूनिट वेक्टर कैसे कैलकुलेट करेंगे, B unit vector is equal to B vector divided by modulus of B vector. तो ये बी यूनिट वेक्टर कितना हो जाएगा आपका, देखो बी वेक्टर हमें गिवन है यहाँ पे ये seven i cap plus twenty four j cap divided by, इसका मॉडुलस निकालो तो ये सेवन का होल स्क्वायर हो जाएगा और ये ट्वेंटी फोर का होल स्क्वायर हो जाएगा। तो फाइनली ये बी यूनिट वेक्टर कितना हो जाएगा आपका, ये seven i cap plus twenty four का जे कैप डिवाइडेड बाय ये हो जाएगा आपका फोर्टी नाइन, और इसका जब ट्वेंटी फोर का होल स्क्वायर करोगे तो ये आएगा आपका फाइव सेवेंटी सिक्स। तो ये जो बी यूनिट वेक्टर है ये आ गया आपका seven i cap plus twenty four का जे कैप डिवाइडेड बाय, जब इसे आप ऐड करोगे तो ये सिक्स ट्वेंटी फाइव होगा। अब देखो इसे हम फाइनली लिखेंगे बी यूनिट वेक्टर जो होगा आपका ये seven i cap plus twenty four j cap और ये डिवाइडेड बाय ये हो जाएगा आपका ट्वेंटी फाइव, ठीक है। अब देखो ये जो बी, बी वेक्टर का जो यूनिट वेक्टर है वही इस सी वेक्टर का यूनिट वेक्टर माना जाएगा, क्योंकि ये क्वेश्चन में हमें गिवन है, ठीक है। तो इस यूनिट वेक्टर को हम यहाँ पुट कर देंगे, यहाँ पुट कर देंगे, ठीक है। जैसे मैं ये सी वेक्टर हमें ये वाला, मैं इसे यहाँ पे लिख रहा हूँ दोबारा, ये फाइव लिखा है और ये यूनिट वेक्टर लिखा है, तो ये हो जाएगा आपका फाइव और इस यूनिट वेक्टर को यहाँ पे लिख देना है, ठीक है। ये हो गया आपका seven i cap plus twenty four j cap divided by twenty five. तो ये आपका कैंसिल होकर के क्या आ जाएगा, यहाँ पे डिवाइड होकर के फाइव आ जाएगा। तो ये आपका सी वेक्टर निकल गया, वो कितना आ रहा है आपका, सॉरी ये आ रहा है आपका seven i cap plus twenty four j cap divided by five. यही क्या है आपका सी वेक्टर है। सी वेक्टर ही तो हमें यहाँ पे फाइंड करना था, ठीक है। अब देखो एक और टॉपिक है यहाँ पे, देखो एक और टॉपिक है यहाँ पे, Multiplication of a vector by a scalar. अगर हम किसी स्केलर क्वांटिटी को वेक्टर क्वांटिटी के साथ मल्टीप्लाई करते हैं तो हमें रिजल्ट में क्या मिलता है? देखो जैसे आपका वेलोसिटी क्या होता है, आपका एक वेक्टर क्वांटिटी होता है, ठीक है, और टाइम क्या होता है आपका, एक स्केलर क्वांटिटी होता है। तो वेलोसिटी इंटू टाइम क्या होता है आपका, डिस्प्लेसमेंट होता है। वन मार्क्स में क्वेश्चन आ जाता है एग्जाम में, इसलिए बता रहा हूँ, इंपॉर्टेंट टॉपिक है। देखो ये क्या है आपकी, ये तो आपकी वेक्टर क्वांटिटी है। वेलोसिटी क्या होती है आपकी, वेक्टर क्वांटिटी होती है। और टाइम क्या होती है आपकी, स्केलर क्वांटिटी होती है, स्केलर क्वांटिटी। और डिस्प्लेसमेंट क्या है आपकी, वेक्टर क्वांटिटी है। तो जब भी आप किसी वेक्टर क्वांटिटी को स्केलर क्वांटिटी के साथ मल्टीप्लाई करते हो तो आपको रिजल्ट में क्या मिलता है, वेक्टर क्वांटिटी ही मिलता है। देखो जैसे वेलोसिटी क्या है आपका, ये फोर आई कैप मान लीजिए, फोर आई कैप आपको वेलोसिटी दे रही है मीटर पर सेकंड। इसका मतलब ये है कि वेलोसिटी फोर मीटर पर सेकंड है और इसकी डायरेक्शन क्या है, अलोंग एक्स एक्सिस है, मतलब कोई ऑब्जेक्ट एक्स एक्सिस में मूव कर रहा है। टाइम दे रखा है आपको टू सेकंड दे रखा है, आपको डिस्प्लेसमेंट फाइंड करना है, ठीक है। आपने डिस्प्लेसमेंट फाइंड किया तो डिस्प्लेसमेंट जब फाइंड करोगे तो वेलोसिटी इंटू टाइम होता है। वेलोसिटी कितना दे रखा है आपको, ये फोर आई कैप दे रखा है, और ये टाइम कितना दे रखा है आपको, ये टू सेकंड दे रखा है, तो ये फोर टू ज़ा एट आई कैप हो जाएगा। तो देखो यहाँ पे वेलोसिटी का जो डायरेक्शन था वो आई कैप था, और यहाँ पे जो डिस्प्लेसमेंट का डायरेक्शन है वो भी क्या है, आई कैप है। तो जब भी आप किसी स्केलर क्वांटिटी को किसी वेक्टर क्वांटिटी के साथ मल्टीप्लाई करते हो तो इस वेक्टर क्वांटिटी की डायरेक्शन चेंज नहीं होती है, जो वेलोसिटी की डायरेक्शन होगी वही डिस्प्लेसमेंट की डायरेक्शन भी होगी। देखो यहाँ पे वेलोसिटी की डायरेक्शन क्या है, आई कैप है, और यहाँ पे डिस्प्लेसमेंट की डायरेक्शन क्या है, आई कैप है। सिर्फ इनके मैग्नीट्यूड चेंज हुए हैं, इसका मैग्नीट्यूड फोर था, इसका एट था, लेकिन डायरेक्शन क्या है, सेम है, ठीक है। तो ये टॉपिक आपका कंप्लीट हो जाता है। ओके।